हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एड जमू कश्मीर के बारा मुला में एंकाउंटर 30 घंटे बाद खत्म हुआ एंकाउंटर में लश्कर का कमांडर सजात और हैदर समे तीन आतंकी मारे गए लेकिन इसमें सुरक्षा बलके हमारे पांच जवान भी शहीद हुए है शहीदों में सेना के दो जवान है, सियार पियस के दो जवान है और जमू कश्मीर के पुलिस के एक जवान है CRPF के शहीद खुर्शीद का शव जब रहतास पहुंचा तो पूरा इलागा आखरी विदाई दिने के लिए उमर पड़ा खुर्शीद खाना मर रहें और हिंदुस्तान जिन्दाबाद के नारों के बीच शहीद मुहमद खुर्शीद खान का शव बिहार के रहतास पहुंचा ये पहली तस्वीर जब सड़कों पर तिरंगा लिए जनसेलाब उमर पड़ा क्योंकि रहतास का लाल लौट रहा था शहीद का शब ये गाड़ी के आगे पीछे बाइक रैली चल रही थी लोग आखरी सलाम करने रास्ते के दोनों तरफ खड़े थे जब शहीद ते रंगे में लिप्टा अपने गाउं घोसियां कला पहुंचा तो पूरा गाम उमर पड़ा हर कोई शहीद खुर्शित के साथ आखरी तस्वीर लेना चाहता था कुरोना काल में किसी को अपनी जान के परवा नहीं थी हर कोई आखरी विदाई देना चाहता था शहीद खुर्शित उन पांच रहदों में शामिल हैं जिने पाकिस्तान की नापाक साज़िश का शिकार होना पाँ खुर्शित भी बारा मूला में तैना थे पेट्रोलिंग के दौरान आतंकियों ने घात लगा कर हमला किया उसके बाद 30 घंटे चरे एंकाउंटर में तीन आतंकियों को ढ़ेर कर दिया गया यह उस आखरी धमाकी की तस्वीर है जो आतंकियों के सफाई की निशानी है इस इंकाउंटर में भारत को अपने पांस सपूतों का नुकसान उठाना पड़ा शहिद खुर्शित की शहादत को सलाम करने के लिए सियार पियफ और पुलिस के अधिकारी भी पहुँचे यहां भी लोगों की भीड़ उम्री पड़ी थी रात को शहिद खुर्शित को सुपुर्दे खाक कर दिया गया भारत का लाल भारत की मिट्टी में हमेशा के लिए सो गया जढ बारत के लिए सुपुर्दे खाक के लिए भारत के लिए सुपू। यंशित को शहिए सुपू। झाल झाल